So hello everyone, welcome to the anthropology day ninth in the anthropological theories. So पिछली वीडियोस के अंदर हमने जो है वो ऑलरेडी जो है वो राल्फ लिंटन के बारे में पढ़ लिया था, फिर मार्गरेट मीड के बारे में पढ़ लिया था, फिर कैसे जो है वो हमने वो भी पढ़ा कि कैसे जो है वो मार्गरेट मीड के काम को जो है वो लोगों ने डिसक्रेडिट करने की कोशिश की। तो मार्गरेट मीड का एक जो क्रिटिकल एनालिसिस है वो हमने जो है वो करने की कोशिश की। तो उसमें मार्गरेट मीड के अलग अलग जो है वो हमने देखा कि मार्गरेट मीड ने कैसे जो है वो नेचर नर्चर डिबेट के अंदर जो है वो नेचर को बिल्कुल नकार दिया है और कैसे जो है वो मार्गरेट मीड ने जो है वो नर्चर को एक बहुत बड़ी पोजीशन जो है वो दी है अपनी डिबेट के अंदर। तो आपके पास जो है वो मार्गरेट मीड के अंदर जो है वो हमने बातें कर ली थी। तो we have done about the Margaret Mead and फिर जो है वो हमने देखा मार्गरेट मीड कैसे जो है वो कल्चर को पर्सनैलिटी का जो है वो आधार बनाती है। और फिर जो है वो हमने जो है वो रूथ बेनेडिक्ट के बारे में बात की। तो रूथ बेनेडिक्ट के अंदर जो है वो हमने देखा कि कैसे रूथ बेनेडिक्ट जो है वो मार्गरेट से मार्गरेट मीड से जो है वो ठीक उसका कम्प्लीमेंट्री रास्ता जो है वो अपनाती हैं। तो अगर मार्गरेट मीड कह रही हैं कि जो है वो आपके पास मेरा मेरे लिए जो है वो कल्चर सब कुछ है, तो रूथ बेनेडिक्ट ये कह रही हैं कि मेरे लिए जो है वो पर्सनैलिटी सब कुछ है। तो रूथ बेनेडिक्ट जो है वो बेसिक ईथोज़ का अप्रोच जो है वो अपनाती हैं। वो कहती हैं कि बेसिक ईथोज़ को फाइंड करने की कोशिश करो। तो वो जो है वो आपके पास अलग अलग संस्थानों को स्टडी करती हैं और अलग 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 लोगों को स्टडी करती हैं, इंटरव्यू करती हैं और इंटरव्यू से जो है वो लोगों के जो जनरल करेक्टरिस्टिक्स हैं कि फॉर एग्जांपल वो डोबू सोसाइटी को स्टडी करती हैं। डोबू सोसाइटी को जो है वो <clears throat> वहाँ पे वो देखती हैं कि उनके अंदर डोबूज़ के अंदर जो है हॉस्टिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो वो कहती हैं कि ये जो है वो आपके पास जो है इंडिविजुअलिटी बहुत ज़्यादा है, कंपटीशन का सेंस बहुत ज़्यादा है। तो वो कहती हैं कि इन डोबुअन्स के अंदर जो है वो आपके पास कौन सी पर्सनैलिटी आ गई, आपके पास जो है वो डायनोजियन पर्सनैलिटी और डायनाजियन पर्सनैलिटी जो है वो डोबूज़ के अंदर आ चुकी है। जब डोबूज़ के अंदर जब आपके पास डायनाजियन पर्सनैलिटी या फिर डायनोजियन पर्सनैलिटी जो है वो आ जाती है तो वो कहते हैं कि जो आपके पास कल्चर है उसके अंदर अलग अलग संस्थान जो है वो अलग अलग इंस्टीट्यूशन जो हैं वो वैसे ही बनते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैजिक के अंदर जो है वो वेंजेंस का कॉल जो है वो बहुत कॉमन है। तो जो एक आपके पास मेलेनाइन मैजिक है, जो आपके पास विच क्राफ्ट है, वो जो है वो ज़्यादा होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, और उसके अंदर जो है वो वेंजेंस का कॉल कॉल जो है वो लिया जाने स्टार्ट हो जाता है। फिर ठीक जो है वो इसके विपरीतात्मक जो है वो आपके पास जो आपके पास जूनीज़ हैं, जूनी रेड इंडियंस को वो स्टडी करती हैं। और जूनी रेड इंडियंस के अंदर हॉस्टिलिटी की जगह के ऊपर जो है वो कोऑपरेशन और हारमोनी जो है वो उनकी बेसिक जो ईथोज़ है, बेसिक पर्सनैलिटी जो है वो उसके अंदर वो पाती हैं। और यही जो सारी बेसिक ईथोज़ हैं वो आप उनको ऐसे नज़र आता है कि यू ऐसे हो गया हो कि आपके पास जो है वो बेसिक बेसिक ईथोज़ किसी कलर की तरह हो और उसने पूरा का पूरा जो है वो आपके पास सब कुछ जो है वो रंग दिया हो। तो उनको जो है वो कोऑपरेशन जो है वो हर एक इंस्टीट्यूशन के अंदर जो है वो नज़र आती है। फैमिली के अंदर उनको कोऑपरेशन नज़र आती है, उनको इवन मैजिक भी, मैजिक के अंदर भी कोऑपरेशन नज़र आना स्टार्ट हो जाती है। वो कहते हैं कि आपके पास जो विच क्राफ्ट है वो बिल्कुल एबसेंट है, जो आपके पास जो मेलानाइन मैजिक मैजिक है वो जो है वो आपके पास बिल्कुल एबसेंट है। Only bonafide magic is there, सिर्फ बोनाफाइड मैजिक जो है वो आपके पास परफॉर्म किया जाता है। तो आपके पास जो हॉस्टिलिटी है वो भी जो है वो बिल्कुल एबसेंट है। On the in the place of the hostility what happens is कि आपके पास जो है आ, जो लोग हैं वो हॉस्टिलिटी को भूल जाते हैं, हॉस्टिलिटी को जो है वो बिल्कुल हटा दिया जाता है और हॉस्टिलिटी की जगह के ऊपर जो है वो आपके पास एक आ, जो एक सेंस ऑफ कोऑपरेशन है वो जो है वो आ जाता है। अगर कोई आपके पास किसी के साथ डिसएग्रीमेंट भी हो तो उसको भी जो है वो चार लोग मिलके जो है वो सुलझाते हैं, ठीक है। तो ओपन फाइटिंग होती है, ओपन डिबेट्स होती हैं उनके अंदर, ठीक है। इवन ये भी देखा जाता है कि सेंस ऑफ सिक्योरिटी जो है वो लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा है। और सेंस ऑफ सिक्योरिटी इसके अंदर देख देखा जाता है कि आपके पास जो डाइवोर्सेज हैं दे आर वेरी कॉमन, बहुत कॉमन और बहुत सिंपल डाइवोर्सेज होते हैं, ठीक है। तो sense of security simple divorce जो है वो कहते हैं कि सेंस ऑफ सिक्योरिटी की वजह से बने हैं। और यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि मार्गरेट मीड आपके पास जो है वो ऊपर किसको रखती है, मार्गरेट मीड के लिए ऊपर है कल्चर, आपके पास रूथ बेनेडिक्ट के लिए ऊपर है आपकी basic personality, basic ethos, basic ethos इंसान के अंदर होंगे। और आपकी जो बेसिक पर्सनैलिटी है, आपके जो बेसिक ईथोस हैं, मार्गरेट मीड कहते हैं कि उस वो जो है वो आपके कल्चर को रंग देता है, वो उसने जो है वो कल्चर को डिटरमाइन कर दिया है, ठीक है। तो इन चीज़ों को हम ऑलरेडी कर चुके हैं, so I have just told you the recap, तो आपको जो है वो एक रीकैप मिल जाएगा। आपके पास फंक्शनल अप्रोच जो आपके जो आपके पास राल्फ लिंटन की फंक्शनल अप्रोच है, उसने कहा है कि कल्चर ने पर्सनैलिटी बनाया, पर्सनैलिटी ने कल्चर बना दिया। अब इन दोनों ने, मार्गरेट मीड ने प्रॉपरली समझा दिया कि कैसे बना वो, रूथ बेनेडिक्ट ने प्रॉपरली समझा दिया कि कैसे पर्सनैलिटी से कल्चर बना, ठीक है। तो राल्फ लिंटन को समझा दिया दोनों दोनों ने। फिर अगेन इसी चीज़ का एनालिसिस, इसी इंटरप्ले का एनालिसिस जो है वो बाकी थिंकर जो है वो आपके पास करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। So before you move forward, one very important information.
अगर आप पीडीएफ फाइल जो है वो डाउनलोड करना चाहते हैं then you can visit the O2IASacademy app. आप O2IASacademy app के ऊपर जो है वो जा सकते हैं। इनके जो है वो स्टोर सेक्शन के ऊपर जाइए। In the store section you will find this course. इस ये जो कोर्स है वो आपको मिलेगा, anthropology optional revision and answer writing course. In the revision and answer writing course आपको जो है वो इनका एक रिसोर्स सेक्शन जो है वो मिलेगा। इन दी रिसोर्स सेक्शन आपको जो है वो कुछ पीडीएफ फाइल्स मिलेंगी, जो भी आपके यहाँ पे पढ़ाया जाता है आपको यूट्यूब चैनल के ऊपर पढ़ाया जाता है आपको, वो जो है वो सारी चीज़ें जो है वो आपको फ्री ऑफ द कॉस्ट जो है वो पीडीएफ के अंदर जो है वो मिल जाएंगी। ठीक है, तो पिछली क्लास के अंदर या फिर पिछली वीडियो के अंदर भी हमने जो है वो थीम्स के बारे में पढ़ने की कोशिश की थी। तो जब हमने थीम्स के बारे में पढ़ा था तो पहली थीम हमें ये निकल के सामने आई थी कि पहला जो आपके पास पहले तरह के जो क्वेश्चंस हैं जो यूपीएससी जनरली आपसे जो है वो पूछती है वो है Approaches के बारे में, कि आप प्लीज़ समझाइए कि अलग अलग एंथ्रोपोलॉजिकल Approaches जो है वो आपके पास कैसी हैं। फिर उसके बाद जो है वो दू, दूसरी थीम जो पूछी जाती है वो कंट्रीब्यूशन के बारे में पूछी जाती है। तो जब कंट्रीब्यूशन के बारे में पूछा जाता है तो दो चीज़ें लिखनी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, बेहद इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। पहली चीज़ है आपके पास जो है वो एक जिसकी भी कंट्रीब्यूशन के बारे में पूछा जा रहा है उनका काम के बारे में लिखना इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उन्होंने <clears throat> किताब कौन सी लिखी है या फिर उन्होंने जो है फील्ड वर्क कहाँ पे जाके किया है। फिर उसके बाद जो है वो उनकी मेथडोलॉजी या फिर मेथड के बारे में जो है वो लिखना बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है कि उनका मेथड क्या है, उनकी जो है वो मेथडोलॉजी क्या है, और मेथडोलॉजी को सब्सटेंशिएट करने के लिए किस तरह से उन्होंने जो है वो अपनी स्टडीज़ या फिर जो अपनी एथनोग्राफी है वो जो है वो कंडक्ट की है। तो ये जो है वो दो चीज़ें लिखनी बेहद इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। और तीसरा जो आपके पास इसी थीम से जो है वो सवाल पूछा जाता है या फिर अलग भी आप समझ सकते हो, तो वो पूछा जाता है कि आपके पास जो है सॉरी <coughs> तो वो पूछा जाता है कि आपके पास जो है कंसेप्ट्स के बारे में। फॉर एग्जांपल ये पूछा गया explain Ruth Benedict's pattern of culture. Ruth Benedict के पैटर्न ऑफ कल्चर को समझाइए। ठीक है, पैटर्न ऑफ कल्चर हम ऑलरेडी यहाँ पे जो है स्टडी कर चुके हैं कि पैटर्न ऑफ कल्चर जो है रूथ बेनेडिक्ट ने पैटर्न ऑफ कल्चर को किस तरह से समझाया है कि आपके पास जो पैटर्न ऑफ कल्चर है दे आर दी कॉन्फ़िगरेशंस. वो जो है देखो ये कीवर्ड्स होते हैं, ये आपके पास एंथ्रो का वोकैब है, ये एंथ्रो का लेक्सिकल होता है। तो अगर आप इन कीवर्ड्स को लिख रहे हो तो आपको जो है वो नंबर दिए जाएंगे, अगर आप इन कीवर्ड्स को नहीं लिख रहे हो तो कोई नंबर नहीं है। ठीक है, तो कुछ भी आप अनाप शनाप लिख के आ जाते हो, बहुत सिंपल भाषा में लिखना है, जनरल लिखना है, ये बकवास है, एकदम बकवास है ये। तो आपके पास एंथ्रो का पेपर है तो उसमें एंथ्रो की वोकैब जो है वो ज़रूरी होती है। कोई भी आपके पास टेक्निकल पेपर आप लिखते हो, कोई भी आप स्पेशलाइज्ड डिसिप्लिन के अंदर जाते हो, उसका एक वोकैब होता है, उसके कीवर्ड्स होते हैं, उसकी टर्मिनोलॉजी होती है।
उस टर्मिनोलॉजी को लिखना, उस वोकैब को लिखना बेहद बेहद इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो आपके पास जो रूथ बेनेडिक्ट है पैटर्न ऑफ कल्चर को क्या कहती है, that these are the configurations. ये कॉन्फ़िगरेशंस मिलती हैं और आपके पास जो है वो एक टाइप ऑफ कल्चर जो है वो बन जाता है, ठीक है। और इन्हीं कॉन्फ़िगरेशंस को वो क्या कहती हैं, ये they are the basic ethos, वो जो है वो आपके पास बेसिक ईथोज हैं, या फिर वो जो है वो आपके पास बेसिक पर्सनैलिटीज़ हैं, ठीक है, जो आपके पास हर एक इंसान के अंदर जो है वो होगी। जो बाकी एक इंसान के अंदर ईथोज आएंगे, वैल्यूज़ आएंगे, they will be in addition to these basic personalities. और फिर जो है वो इन कॉन्फ़िगरेशन को या फिर जो है वो पैटर्न ऑफ कल्चर को जो है वो दो पार्ट्स में वो डिवाइड कर देती हैं, ठीक है, डायनाजियन और आपके पास जो है वो अपोलियन, ठीक है। तो दो से जो है वो आप डिवाइड कर देती हैं और फिर जो है वो आपको केस स्टडी लिखनी है। इस तरह से आपको जो है वो इस सवाल को जो है वो एक्सप्लेन करना है, ठीक है। Again the keywords are very important, keywords बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एनीवेज जो आपके पास जो सेकंड थीम है वहाँ पे जो ये चीज़ है कि कंसेप्ट्स के बारे में बात करना वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर आपके पास तीसरा एक और जो है वो थीम बाहर निकल के सामने आता है, वो है आपके पास नेशनल कल नेशनल करेक्टर स्टडीज़। तो नेशनल करेक्टर स्टडीज़ के अंदर जो इम्पोर्टेंट चीज़ बनती है, पहली कि किन किन लोगों ने नेशनल करेक्टर स्टडीज़ किए हैं। फिर दूसरी जो है वो आपके पास नेशनल करेक्टर स्टडीज़ के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, बेहद इंपॉर्टेंट कि आपके पास मेथड्स कौन कौन से यूज़ हुए हैं। एक है आपके पास डिस्टेंस के अंदर स्टडी करना, दूसरा है फील्ड वर्क करना। फिर दोनों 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 मेथड्स के ऊपर कैसा कैसा काम हुआ है उसका एग्जाम्पल देना, उनको उन चीज़ों को एक्सप्लोर करना, एग्जाम्पलीफाई करना, ठीक है। फिर उसके बाद जो तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ आता है इनके अंदर, रादर वो पहले पहले लिख देना चाहिए था, वो जो है वो आपके पास इनके अंदर जो है वो अजम्पशंस क्या रखी गई हैं, ठीक है। वो आप जो है इवन इट इज़ बेटर कि अगर आप पहले ही लिख दें, इंट्रोडक्शन के बाद ही लिख दें। फिर जो है वो चौथा पार्ट आता है जो बेहद इंपॉर्टेंट है, वो है क्रिटिसिज्म, ठीक है। तो कोई भी आप जो है वो थीम एक्सप्लोर कर रहे हो, उन थीम्स को आप इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप जो नेसेसिटी नेसेसरी एक्शंस हैं, जो नेसेसरी चीज़ें हैं, क्या लिखनी है, उन चीज़ों को आप एक्सप्लोर करोगे, ठीक है। इन चीज़ों को हम कहते हैं ब्लूप्रिंट बनाना, ब्लूप्रिंट, ठीक है। ये जो है वो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये टर्म बहुत कॉमन होती है, ब्लूप्रिंट बनाना। ब्लूप्रिंट का अर्थ क्या होता है कि जो आपके पास जो बेसिक नेसेसिटी है क्वेश्चन की, जो बेसिक स्ट्रक्चर है क्वेश्चन का, वो आप एक रफ पेज लेके या फिर आप जो है वो क्वेश्चन पेपर के ऊपर ही आप पहले जो है वो आपका पेपर चेकर जो है वो बना लेता है कि ये चीज़ें जो है वो आपके पास बेसिक है। अगर इसने ये चीज़ लिखी तो इसमें इसको इतना नंबर मिलेगा, ये चीज़ लिखी इसमें लेट से आपने जो है वो कुछ भी अंडरस्टैंड लिख दिया, सॉरी फॉर द लैंग्वेज, अगर आपने कुछ भी जो है वो इंट्रोडक्शन के अंदर लिख दिया, ठीक है, आपने कोई प्रॉपर इंट्रोडक्शन नहीं किया, आपने उन जो है वो नाम नहीं लिखे एंथ्रोपोलॉजिस्ट के जिनके जिन्होंने जो है वो नेशनल करेक्टर स्टडीज़ के अंदर काम किया है, तो आपके पास जो है वो इंट्रोडक्शन के जो मार्क्स हैं वो कट हो जाएंगे, ठीक है। इंट्रोडक्शन के कितने मार्क्स हैं वो जो है ब्लू प्रिंट बनाया जाएगा, ठीक है। Exactly I also do not know to be very frank introduction के कितने मार्क्स होते हैं किसी को भी नहीं पता होता, वो वहीं पे वही लोग जो है वो इकट्ठा बैठते हैं और डिसाइड करते हैं वहाँ पे चीज़ों को, ठीक है। तो आपके पास जो है वो इंट्रोडक्शन के मार्क्स, हमारा जो है वो आपके पास यही मोटिव होना चाहिए, मोटा मोटी यही मोटिव है हमारा कि आपके पास जो है वो किस तरह से इंट्रोडक्शन प्रॉपर करना है, कौन कौन से जो है वो आपके पास बॉडी के अंदर जो है वो कौन कौन सा कंटेंट जो है वो इम्पोर्टेंट रहता है, उसको स्ट्रक्चर करना कितना इम्पोर्टेंट रहता है, कैसे स्ट्रक्चर किया जाए ताकि क्वेश्चन के साथ जो है वो जस्टिस हो जाए, ठीक है। तो हमारा बेसिक जो है वो एम इन वीडियोस के अंदर वो यही है। तो just go through the questions, you will find all की क्वेश्चन जो हैं वो इन्हीं थीम से जो है वो बार बार जो है वो रिपीट किए जा रहे हैं। फिर उसके बाद बात आती है जो हम इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं, वो हम पढ़ने वाले हैं Abram Kardiner को। Abram Kardiner की जो अप्रोच है उसको हम बेसिक पर्सनैलिटी अप्रोच कहते हैं। उन्होंने बेसिक पर्सनैलिटी का जो कंसेप्ट है वो दिया है, ठीक है। So he introduce the concept of the basic personality. अब कई कहोगे कि आपके पास जो है वो बेसिक पर्सनैलिटी वगैरह तो राल्फ लिंटन ने दी थी, उनकी बेसिक पर्सनैलिटी और इनकी बेसिक पर्सनैलिटी के अंदर अंतर है। इन्होंने बेसिक पर्सनैलिटी को जो है वो समझाया है कि बेसिक पर्सनैलिटी बनती कैसे, एनीवेज, ठीक है। So in his book the individual and his society, ये किताब जो है वो आपके पास इंपॉर्टेंट है, it is very very important. Individual and his society, he defined the basic personality as the constellation. Again this is the keyword, constellation of the traits. Constellation कैसे? फॉर एग्जांपल आपके पास तारों का कॉन्स्टिलेशन है, तो आपने तारों को मिलाया और तारों से जो है वो आपको एक रिकॉग्नाइजेबल फीचर मिल गया। तो उसी तरह से वो कहते हैं कि इस तरह से बहुत सारे ट्रेट्स होते हैं आपके अंदर, ठीक है। वो जो है वो बहुत सारे ट्रेट्स जो है वो आपके पास मिलते हैं और वो बहुत सारे ट्रेट्स जो हैं वो आपके पास आपका एक फीचर बनाते हैं, आपका एक करेक्टरिस्टिक बनाते हैं, वो आपकी जो है वो एक बेसिक पर्सनैलिटी का एक जो एलिमेंट है वो बना देते हैं। फॉर एग्जांपल लेट से आप गांधीवादी हो, ठीक है, आप जो है वो गांधीनिज्म को फॉलो करते हो, आप गांधीवादी हो, तो आपके अंदर जो है वो एक पोलाइटनेस रहेगी। पोलाइटनेस क्या है? आपका एक ट्रेट बन गया। फिर आपके पास जो है वो एक ट्रुथफुलनेस रहेगी, ट्रुथफुलनेस एक ट्रेट बन गया। फिर आपके पास एक स्टीवर्डशिप का ट्रेट रहेगा, स्टीवर्डशिप जो है वो अपना एक ट्रेट बन गया। स्टीवर्डशिप के अंदर जो है वो आपके पास अलग से जो है वो बहुत सारे वर्चूज रहेंगे। तो इस तरह से जैसे बहुत सारे तारे मिलके एक रिकॉग्नाइजेबल फिगर बनाते हैं, वैसे ही आपके पास बहुत सारे कॉन्स्टिलेशंस मिलके, बहुत सारे ट्रेड्स के जो कॉन्स्टिलेशन मिलके जो है वो आपका जो है वो एक कैरेक्टरिस्टिक बनाएंगे। और ये जो कॉन्स्टिलेशन ऑफ ट्रेट है ये किस तरह से बनता है, it is the it is due to the early experience, जो इंसान को बच बचपन में जो है जो इंसान को एक्सपीरियंस मिल जाता है। तो इसलिए जो है because ये कॉन्स्टिलेशन को, उस बचपन वाले एक्सपीरियंस को, बचपन वाली पर्सनैलिटी को जो समझाते हैं, तो इसको जो है वो का जो Abram Kardiner है इसके कंसेप्ट को कहा जाता है द बेसिक पर्सनैलिटी कंसेप्ट। ठीक है, तो वो कहते हैं कि कल्चर जो आपके पास प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस हैं तो वो इंस्टीट्यूशंस को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। Abram Kardiner जो है बेसिक पर्सनैलिटी को समझाने के लिए इंस्टीट्यूशन को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। पहला है आपके पास जो है वो बेसिक इंस्टीट्यूशन या फिर आपके पास जो है वो primary institutions. Primary institutions for example आपके पास जो है वो फैमिली ऑर्गेनाइजेशन होगी, कुछ आपके पास पीयर ग्रुप की सोशल ऑर्गेनाइजेशन होगी, आपको जो है बेसिक डिसिप्लिन सेक्स, आपको सेक्सुअल कंट्रोल, बेसिक डिसिप्लिन जो आपको फैमिली देती है वो आपके पास एक हो गया। ठीक है, तो these things they are known as the primary institution, इनको बेसिक या प्राइमरी इंस्टीट्यूशन कहते हैं। ये जो प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है इनके अंदर ज़्यादातर हाउस होल्ड्स के अंदर जो इथोज हैं वो कॉमन रहते हैं। तो इसके साथ आपके पास जो है वो एक बेसिक पर्सनैलिटी का जो है वो निर्माण हो जाता है। तो बेसिक पर्सनैलिटी के निर्माण में जो है वो आपके पास जब आपने कुछ गलत किया तो आपको जो है वो डिसिप्लिन करने के लिए आपके फादर साहब ने चांटा लगा दिया, तो आपके अंदर एक एंग्जाइटी पैदा होगी, बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी पैदा होगी। तो फिर उसके बाद एंग्जाइटी को रिलीव करने के लिए सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस बनाए जाते हैं। ठीक है, तो जिस तरह की एंग्जाइटी आपके पास प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस क्रिएट कर रहे होते हैं पर्सनैलिटी के अंदर, उस एंग्जाइटी को अब्जॉर्व करने के लिए जो है वो आपके पास सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस बना दिए जाते हैं। सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस इवॉल्व करते रहते हैं, जैसे जैसे आपके पास पर्सनैलिटी के अंदर स्ट्रेसेस चेंज होती जाती हैं वैसे वैसे आपके पास जो है सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस जो है वो इवॉल्व करते रहते हैं। जनरली जो प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें इतना चेंज नहीं आता, सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस में जो है वो आपकी पर्सनैलिटी के हिसाब से जो है वो चेंज आता रहता है। ठीक है, सो ये आपके पास एक क्रक्स है जो Abram Kardiner का बेसिक पर्सनैलिटी अप्रोच है। ठीक है, सवाल पूछा गया था 2020 के अंदर या फिर 2021 के अंदर सवाल पूछा गया था बेसिक पर्सनैलिटी अप्रोच अप्रोच के बारे में सवाल पूछा गया था। ठीक है, तो आपके पास Approaches के ऊपर सवाल पूछा गया था, तो उसके अंदर राल्फ लिंटन की कौन सी अप्रोच है, फंक्शनलिस्ट अप्रोच है। आपके पास रूथ बेनेडिक्ट की कौन सी अप्रोच है, कल्चरल डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच है। ठीक है, आपके पास जो है वो आ, जो रूथ बेनेडिक्ट है उनकी कौन सी अप्रोच है, उनकी अप्रोच जो है it is known as the basic ethos approach, ठीक है। ये है आपके पास basic personality approach. Basic ethos का मतलब वो जनरल ईथोज लोगों में फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ईथोज का मतलब जिनको यहाँ पे ट्रेट लिखा गया है, ठीक है। लेकिन इनका मानना क्या है, Abram Kardiner का मानना क्या है कि आप लोगों की कॉन्स्टिलेशन ऑफ ट्रेट, पर्सनैलिटी को ही आप देख लो, तो उसमें बेसिक ईथोज आ गए, इसमें बेसिक पर्सनैलिटी आ गई। तो वो बेसिक ईथोज की या फिर सेंट्रल एक्सिस अप्रोच कह लो उसको, ठीक है। तो आपके पास बेसिक ईथोज की अप्रोच है, वहाँ पे ट्रेट्स को आप जो है वो आ, पकड़ते हो, इनके अंदर आप पूरी की पूरी पर्सनैलिटी को जो है वो पकड़ने की कोशिश करते हो। अब मेथडोलॉजी इनकी क्या है, मेथडोलॉजी के अंदर क्या किया जाता है, एक इंस्टीट्यूशन को जो है वो प्राइमरी और सेकेंडरी में डिवाइड कर दिया जाता है। जो आपके पास प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है वो जो बच्चे के साथ सबसे पहले संबंध के अंदर होते हैं उनको हम कहते हैं प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस। तो प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस के अंदर आपके पास आ जाता है आपका इन्वायरमेंट, आपकी economy, family organisation, social organisation, sexual control, basic discipline, polity, ये सारी चीज़ें जो है वो आपके पास कहाँ पे आ जाती हैं, they are in the primary institutions. वो प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस के अंदर जो है वो सारी की सारी चीज़ें जो है वो आ जाती हैं, ठीक है। प्राइमरी इंस्टीट्यूशन जो है वो आपके पास क्या करते हैं, आपके पास जो बच्चे हैं उनको डिसिप्लिन करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जो उनकी नीड्स हैं, उनकी डिमांड्स हैं बच्चों की, उनको ग्रेटिफाई करने की कोशिश करते हैं। डिसिप्लिनिंग, जब आपके पास डिसिप्लिनिंग होती है, खास करके मैंने जैसे डिसिप्लिन का फादर के चांटे का एग्जांपल दिया, फादर वो कहाँ पे बैठे हैं, फैमिली ऑर्गेनाइजेशन में बैठे हैं, ठीक है। तो आप, आपने कुछ गलत किया, फादर ने डिसिप्लिन करने के लिए जो है वो आपको चांटा लगा दिया, तो आपके पास जो है वो अब आपके अंदर एक टेंशन पैदा हो गई, ठीक है। टेंशन के टेंशन को रिलीव करने के लिए जो है वो आपके पास एक पूरा जो है वो रिलीजियस सिस्टम बना हुआ है, पूरा फोकलोर्स का सिस्टम बना हुआ है। आपके पास बहुत सारी ऐसी फोकलोर्स आ जाएंगी जिसमें जो है वो ये बताया जाएगा कि अगर फादर मदर जो है वो आपको कुछ बेसिक ज्ञान दे रहे हैं तो उनको जो है वो रिबेल नहीं करना है, ठीक है। तो वहाँ पे जो है वो आपको जो है वो बहुत सारी ऐसी फोकलोर्स मिल जाएंगी जिसमें जो है वो एक आज्ञाकारी पुत्र बनने की जो है वो कहानी आपको बताई जाती है कि आपको माँ बाप का जो है वो आज्ञाकारी बेटा या बेटी बनना है, ठीक है। अब बेसिकली फोकलोर्स ने क्या किया या फिर मिथ सिस्टम ने या फिर रिलीजियस सिस्टम ने क्या किया कि आपके अंदर जो एक धुआं उठ रहा था, रिबेलियन का धुआं उठ रहा था, टेंशन का धुआं उठ रहा था, उसको जो है उसने शांत कर दिया, ठीक है। तो प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस वो होते हैं जो कि आपके पास चाइल्ड के सबसे करीब होते हैं। इन्वायरमेंट, इकॉनमी, ये आपके पास जो है वो जब आप अडोल्सेंट एज तक ग्रो अप करते हो तो इनका डायरेक्ट प्रभाव जो है वो आपके ऊपर जो है वो देखने को मिलता है।
फिर उसके बाद secondary institutions. In the secondary institution you have myth, folklore, religion, concept of duties. Concept of duties के अंदर जैसे आज्ञाकारी होना एक आपकी ड्यूटी बन गई, मैजिक, आर्ट, टैबू सिस्टम, ये जो सारी की सारी चीज़ें हैं they minimise the tension that is generated by the primary institution. जो टेंशन जो है वो आपके पास प्राइमरी इंस्टीट्यूशन जनरेट करते हैं, तो ये जो सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन है उस टेंशन को जो है वो मिनिमाइज कर देते हैं। अब आपके पास बात आती है यहाँ पे, तो ये पता चल गया कि जो बेसिक पर्सनैलिटी है, बेसिक पर्सनैलिटी है वो कैसे उसका फॉर्मेशन हो रहा है, और बेसिक पर्सनैलिटी जो है वो कैसे आपके पास जो है वो कल्चर के ऊपर प्रभाव डाल रही है, और कल्चर जो है वो बेसिक पर्सनैलिटी को कैसे बना रही है। So basically what happens is that the primary institutions, primary institutions क्या हैं भाई, वो भी कल्चर का पार्ट हैं, वो आपकी जो है वो बेसिक पर्सनैलिटी जो है वो फॉर्मुलेट कर रहे हैं, और जो आपके पास बेसिक पर्सनैलिटी है वो क्या है कि वो जो है वो आपके पास कल्चर जो है वो फॉर्मुलेट करती है, ठीक है। वो जो है वो कल्चर के अंदर जो सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस हैं वो जो है वो आपके पास जो है वो फॉर्मुलेट करते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि बेसिक पर्सनैलिटी का जो है वो आपके पास स्ट्रक्चर किस तरह सा, किस तरह का जो है वो आपको देखने को मिलता है। तो बेसिक पर्सनैलिटी के अंदर जो है वो आपके, आपके पास जो है वो तीन मेजर चीज़ें जो है वो आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। तीन मेजर चीज़ें कौन सी हैं? पहली है आइडियल कंसल्ट, आइडियल कंसल्टेशन, ठीक है। दूसरी है आपके पास id, ego and super ego, और तीसरी है आपके पास सुपरनैचुरल बीइंग्स। आइडल कॉन्स्टिलेशन के अंदर क्या होता है कि आपके पास जो है, आपके पास जो आइडल ट्रेट्स हैं उनके बारे में बात की जाती है। आइडल कॉन्स्टिलेशन के ऊपर ही आपके पास जो है वो ईगो, सुपर ईगो और ईड का कंसेप्ट बनता है, और सुपर ईगो का कंसेप्ट जो है वो आपके पास जो है सुपर नेचुरल बीइंग्स के साथ बनता है, ठीक है। चलिए इसको जो थोड़ा सा जो है वो और ध्यान से रीड करते हैं। तो यही था सब कुछ जो मैंने पीछे बताया कि Abram Kardiner जो है वो आपके पास पर्सनैलिटी को इन तीन पार्ट्स में जो है वो डिवाइड करते हैं, ideal constellation, id, ego and super ego, and the attitude towards the supernatural being. Supernatural being के टू तरफ जो है जैसा आपका एटीट्यूड होगा। आइडल कॉन्स्टिलेशन, आइडल कॉन्स्टिलेशन के अंदर क्या होता है कि जो आपका सिक्योरिटी सिस्टम बनाती हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको बड़ा प्यार है किसी चीज़ से, ठीक है, तो वो जो प्यार है वो क्या बनाएगा, आपका सिक्योरिटी सिस्टम बनाएगा।
ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल जो है वो आपने बहुत अच्छी तैयारी कर रखी है, तो ये क्या बनाएगी, आपका एक सिक्योरिटी सिस्टम बनाएगी। So there are certain virtues like honesty. Honesty का वर्च्यू आपका सिक्योरिटी सिस्टम डेवलप करता है। If you are honest with yourself तो आपको पता होगा कि मैं इस कल्चर के अंदर, मैं सोसाइटी के अंदर कहाँ पे स्टैंडिंग रखता हूँ या रखती हूँ। तो आइडल कॉन्स्टिलेशन आपकी बन गई, तो आपको पता चल गया कि मेरी स्टैंडिंग कहाँ पे है। This is the ideal constellation. तो ये आपके पास टेक्निक्स ऑफ थिंकिंग होती है। Honesty it is just a technique of thinking. Truthfulness, अगर आप सच बोलते हो तो आप जो है वो किसी से डरोगे नहीं, ठीक है। तो ये जो this is ideal constellation. और ये आइडल कॉन्स्टिलेशन जो है वो आपका ईगो डेवलप करता है। ईगो डेवलप करने का मतलब क्या है कि ये आपका एक सेल्फ कंसेप्ट वो डेवलप करता है कि जिस तरह से आप अपने आप को रिप्रेजेंट करते हो कि मैं कौन हूँ भाई। जब आपसे बता पूछा जाता है कि आप कौन हो, आप अपना आइडल कॉन्स्टिलेशन बताते हो। आपसे पूछा गया कि आप कौन हो, आप अपना नाम बताओगे, ठीक है। पहले आप अपने नाम, आपने अपना जो है वो नाम बताया, फिर जैसे मेरा नाम आकाशदीप सिंह है तो फिर मैं बताऊंगा कि आकाशदीप सिंह का आइडल कॉन्स्टिलेशन क्या है, यानी कि आकाशदीप सिंह के अंदर जो है वो आपके पास क्वालिटीज़ क्या हैं। लेट से मैं गांधीयन हूँ, ठीक है, तो गांधीयन की फिर जो है वो मैं आगे क्वालिटीज़ बताऊंगा। लेट से मैं मार्क्सिस्ट हूँ तो मैं जो है वो अपनी मार्क्सिस्ट वाली क्वालिटीज़ बताऊंगा। लेट से मैं लिबरल हूँ तो मैं अपनी लिबरल की जो कॉन्स्टिलेशन वाली क्वालिटीज़ हैं वो बताऊंगा। और ये जो पूरा का पूरा आइडल कॉन्स्टिलेशन है वो मेरा एक सिक्योरिटी सिस्टम जो है वो डेवलप करेगा, ठीक है। तो जो आपके पास आइडल कॉन्स्टिलेशन है वो आपके पास जो आपका ईगो है वो डेवलप करता है। ईगो के साथ दो और चीज़ें होती है। ईड, ईड का मतलब है जो आपकी बायोलॉजिकल रूटेड नीड्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन चाहिए आपको, ठीक है, तो सेक्सुअल सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन आपको चाहिए, ये आपकी एक बायोलॉजिकल नीड है। अब आप सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन किस तरह से प्राप्त करते हो वो जो है वो आपके पास जो है वो आपका ईगो बताएगा। और फिर जो है वो आपके पास बात आती है सुपर ईगो की। सुपर ईगो के अंदर आती है आइडियल क्वालिटीज़। आइडल क्वालिटीज़ जो क्वालिटीज़ आपके सुपर नेचुरल बीइंग्स के अंदर हैं, तो दुनिया के अंदर जो आइडल क्वालिटीज़ हैं वो आपके सुपर नेचुरल बीइंग्स को जो है वो रख दी जाती है। For example supernatural being he is all powerful, वो बहुत पावरफुल है, वो किसी से डरता नहीं है, तो दिस इज़ आइडल क्वालिटी, ठीक है। आई किसी से ना डरना, हमेशा सच बोलना, सच का प्रतीक हो जाना, वो एक आइडल क्वालिटी है। तो जो सारी की सारी आइडल क्वालिटीज़ हैं वो सुपर ईगो के अंदर रखी जाती है। और सुपर ईगो जो है किससे प्रभावित होता है, वो जो है वो सुपर नेचुरल बीइंग से प्रभावित होता है, क्योंकि सोसाइटी जो आपके पास अच्छी क्वालिटीज़ हैं उनको किसके साथ एट्रीब्यूट कर देती है, आपके भगवान के साथ जो है वो एट्रीब्यूट कर देती है।
ठीक है, इस तरह से वो जो है वो बेसिक पर्सनैलिटी का स्ट्रक्चर जो है वो बताते हैं। आइडल कॉन्स्टिलेशन, आइडल कॉन्स्टिलेशन के अंदर वही सारी चीज़ें हैं। So this is a technique of thinking. For example आपकी technique of thinking it is ingrained और it is built around the honesty और it is built around truthfulness. So आपके पास ideal constellation, these are the techniques of thinking जो कि आपका सिक्योरिटी सिस्टम जो है वो बनाती है। ईड के अंदर जो है वो आपके पास बायोलॉजिकल नीड्स हैं जो कि आपके पास जो है जो इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन डिमांड करती हैं, लेकिन इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन हो नहीं सकता, तो उसके लिए आप जो है वो आइडल कॉन्स्टिलेशन के अराउंड जो है वो अपना ईगो, ईगो जो है वो डेवलप करते हो ताकि ईड को आप फुलफिल कर सको, बेसिक नीड्स को आप फुलफिल कर सको without harming the society, society को हार्म किए बगैर। ठीक है, this work it is done by your self concept, आपके ईगो से जो है वो आपका जो है वो ये सारा काम जो है वो किया जाता है। The ego it is integrated personality that results when the ids feelings they are properly channelized and they are controlled under culture. जिसको ईड की फीलिंग को जब आप जो है वो कल्चर के अंदर जो है वो कंट्रोल कर देते हो। फिर उसके बाद बात आती है सुपर ईगो की। सुपर ईगो का मतलब है कि this is the value system, ये आपके पास एक वैल्यू सिस्टम है that gets integrated into the conscience, जो कि आपके कॉन्साइंस के अंदर इंटीग्रेट हो जाता है। ये कैसे इंटीग्रेट होता है? With the process of socialization. जब आप ये बताते हो कि भगवान ऐसा है, भगवान वैसा है, तो आपके पास भगवान के पास जो है वो सारी की सारी आइडल क्वालिटीज़ हैं, तो आपकी जो कॉन्साइंस है उसके अंदर वो आइडल क्वालिटीज़ जो हैं वो इनग्रेन हो जाती हैं, उनके अंदर वो जो है वो आइडल क्वालिटीज़ आ जाती हैं। फिर उसके बाद आप उन आइडल क्वालिटीज़ के ऊपर सोचते हो कि कैसा होना चाहिए, क्या होना चाहिए, तो क्या होना चाहिए, ये जो सारी की सारी चीज़ें हैं ये सुपर ईगो, आपका जो वैल्यू सिस्टम है, आपका जो कंसाइंस है, वो जो है वो सोचता है। ठीक है, <clears throat> सो गेटिंग द पॉइंट, तो this is the structure of your basic personality. अब वो जो है वो आपके पास, so this is a case study that has been done by the Abram Kardiner, जो कि केस स्टडी जो है वो Abram Kardiner ने जो है वो आपके पास की थी। तो जो आपके पास Abram Kardiner का जो काम है वो है आपके पास मार्क्यूजन सोसाइटी के अंदर। ठीक है, so it is in the Marcusan society, और वो मार्क्यूजन सोसाइटी के अंदर जो है वो इन चीज़ों को प्रॉपरली समझाते हैं कि आपके पास जो है वो किस तरह से जो प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस हैं वो आपकी जो है वो बेसिक पर्सनैलिटी बना रहे हैं और आपके पास जो बेसिक पर्सनैलिटी है वो किस तरह से आपके जो है वो सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस को डेवलप कर रही है। So in the Marcusean society he says that the male to female ratio it is quite imbalanced. तो आपके पास जो है male to female ratio it is five point, sorry two point five is to one. और एक मैटरनल नेगलेक्ट जो है वो आपके पास फैमिली के अंदर जो है वो होता है कि मदर्स जो हैं वो आपके पास बच्चे को प्रॉपरली जो है वो संभालती नहीं है। सो बेसिक पर्सनैलिटी क्या बनती है कि बच्चों के अंदर एंग्जाइटी आनी स्टार्ट हो जाती है। और सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन क्या बन, बनते हैं कि इस पर्सनैलिटी को जो फियर को समझाने के लिए जो है वो आपके पास जो है वो वीमेन का एक हॉस्टाइल रिप्रेजेंटेशन जो है वो किया जाता है कि जो वीमेन है वो वहामनाई होती हैं। वहामनाई का मतलब क्या है कि जो वीमेन है वो आपके पास जो है वो चुड़ैल की तरह होती हैं कि वो जो है वो बच्चों को खा जाती हैं एक्सेट्रा एक्सेट्रा। क्योंकि आपके पास देखिए यहाँ पे प्राइमरी इंस्टीट्यूशन के अंदर क्या है, मैटरनल निगलेक्ट है। तो एक जो सेंस ऑफ सिक्योरिटी बननी चाहिए थी आइडल बेसिक पर्सनैलिटी के अंदर, जो आपके पास आइडल कॉन्स्टिलेशन के अंदर जो आपको सेंस ऑफ सिक्योरिटी बननी चाहिए थी, वो जो आपके पास सेंस ऑफ सिक्योरिटी है वो नहीं बन बन पाई। ठीक है, जो मैटरनल नेगलेक्ट है वो आपके पास है। तो मैटरनल नेगलेक्ट की वजह से एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा जो है वो पैदा हो जाती है। ठीक है, फीमेल्स के प्रति जो जेलसी है वो मेल्स के अंदर वो जो है वो पैदा होना स्टार्ट हो जाती है। तो सिमिलरली आपके पास जो मिथ्या है या फिर आपके पास जो मैजिक है, जो आपके पास रिलीजन है, वो भी उसी एंग्जाइटी के अराउंड जो है वो आपके पास पनपता है, उसी एंग्जाइटी के अराउंड जो है वो आपके पास बनता है। फिर उसके बाद there is jealousy of the brother and husband. ठीक है, तो आपके पास फैमिली के अंदर जो है वो आपके पास जो है वो एक ब्रदर और ब्रदर्स ब्रदर्स के बीच में जो है वो जेलसी होती है और हस्बैंड हस्बैंड्स के बीच में जेलसी होती है। क्योंकि यहाँ पे देखिए फीमेल्स कम हैं और आपके पास जो मेल्स हैं वो ज़्यादा हैं। जब आपके पास फीमेल्स कम हैं और आपके पास जब मेल्स ज़्यादा हैं तो फीमेल्स जो हैं they will do the polyandry, वो पोली एंड्री करेंगी। और आपके पास एक फ़ीमेल है उसके बहुत सारे हस्बैंड हैं, तो आपके पास Abram Kardiner कहते हैं कि उन हस्बैंड्स के बीच में जो है वो आपके पास एक जेलसी का जो है वो चलन वो आपके पास जो है वो होना शुरू हो जाता है। तो जब उन हस्बैंड्स के बीच में एक जेलसी का चलन जो है वो उनके अंदर जो है वो होना स्टार्ट हो जाता है, तो आपके पास जो है ड्रिंकिंग भी जो है वो उनके अंदर जो है वो होनी शुरू हो जाती है। और ड्रिंकिंग और ड्रिंकिंग की वजह से आपके पास जो है वो आपका सुसाइड्स होती हैं, आपके पास जो है वो लव मर्डर्स जो है वो आपके पास दे आर क्वाइट कॉमन. ठीक है, तो सुसाइड जो हैं वो उनके अंदर काफ़ी कॉमन है, क्योंकि अगेन जो हस्बैंड्स हैं वो जो है निगलेक्टेड फील करते हैं, जेलस फील करते हैं, वो जो है वो आपके पास एंशियस फील करते हैं। ठीक है, उनके अंदर कंपटीशन इतना ज़्यादा होता है, स्ट्रेस इतना ज़्यादा होता है, तो सुसाइड जो है वो सोसाइटी के अंदर डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है।
देन आपके पास non cordial relationship between sexes, तो आपके पास जो है वो वीमेन के हाथ में मेल फियर करते हैं कि वीमेन जो है वो हमको आ, जो है वो एक्सप्लॉइट करेंगी, तो उनके अंदर जो है वो वाहमनाई हाई का जो है वो एक इंस्टीट्यूशन जो है वो पैदा हो जाता है। तो एक वीमेन के अगेंस्ट जो सॉथरी है वो डेवलप हो जाती है कि वो जो है मैजिक सेरेमनीज करते हैं वीमेन के अगेंस्ट। फिर आपके पास जो है वो फूड्स फूड की जो है स्कारसिटी होती है वहाँ पे, ठीक है। तो आपके पास जो है वो there are hypothetical fears relating to food, food के रिलेट रिलेशन में आपके पास बहुत सारे फियर्स होते हैं कि कोई जो है वो हमें जहर दे के मार देगा, कोई बाकी जो, क्योंकि आपके पास कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, हॉस्टिलिटी बहुत ज़्यादा है, तो फूड के रिगार्डिंग लोग जो है वो बहुत पर्टिकुलर होते हैं। सो, बहुत सारे टैबूज़ जो हैं वो फूड के रिगार्डिंग जो है वो किए जाते हैं कि ये नहीं खाना, ऐसे हाथ धो के फूड खाने हैं, और जो कुकिंग है वो आपके पास एक सेपरेट जो है वो हाउस के अंदर जो है वो की जाती है। ये जो चलन है ये बहुत कॉमन है वहाँ पे। फिर उसके बाद there is absence of the sexual relations, ठीक है, सेक्सुअल रिलेशन के के बिल्कुल एब्सेंस है। तो इसके कारण क्या होता है कि आपके पास अनरिस्ट्रिक्टेड सेक्सुअल डेवलपमेंट होता है, तो पोटेंसी डिस्टर्बेंसेस जो है वो जो आपके पास सेक्सुअल डिस्टर्बेंसेस हैं जो है वो इनके अंदर जो है वो नहीं होती। For example in your institution there is there are sexual restrictions कि जो शादी के बाद ही आप जो है वो सेक्सुअल कौन जो है वो रिलेशन के अंदर आओगे। तो अगर जो है वो आपके पास आप शादी से पहले सेक्सुअल रिलेशंस के अंदर आ जाते हो, कोई आपके पास मान लीजिए कोई लड़की जो है वो किसी बहुत ही कंजर्वेटिव फैमिली से है और वो शादी से पहले जो पूरी ज़िंदगी उसको बताया गया कि शादी के बाद ही जो है वो आपको सेक्सुअल रिलेशन के अंदर आना है, लेकिन वो शादी से पहले जो है वो किसी सेक्सुअल रिलेशनशिप्स के अंदर आ जाती है। सो इस इन कंडीशन के अंदर जो है वो आपके पास अनरिस्ट्रिक्टेड सेक्सुअल डेवलपमेंट, जो आपके पास एक रिस्ट्रिक्टेड सेक्सुअल डेवलपमेंट जो है वो होता है। सो उसके चलते जो है वो आपके पास उसका एक दिमाग के अंदर एक फियर फैक्टर बन जाता है कि पता नहीं अब मेरे साथ क्या होगा, मैंने तो जो है वो पहले ही सेक, कोई सेक्सुअल रिलेशनशिप के अंदर जो है वो मैं आ चुकी हूँ। तो वो जो है वो Abram Kardiner इस चीज़ को कहते हैं कि वो एक ट्रॉमा फेस करती है उसके उस केस के अंदर, और उस ट्रॉमा की वजह से आपके पास जो है वो पोटेंसी डिस्टर्बेंसेस जो है वो आनी स्टार्ट हो जाती है। Similarly in the case of the males also, males के अंदर भी जो Abram Kardiner का मानना है और सिगमंड फ्रूड का भी इसके अंदर यही मानना है कि जो ज़्यादातर आपके पास जो डिसफंक्शंस हैं, इरेक्टाइल डिसफंक्शन वगैरह जो भी आपके पास ये सारी चीज़ें हैं, ज़्यादातर जो है वो इन केसेस का लेना देना जो है वो फिजिकल बॉडी से नहीं है, वो माइंड से है। और आपके पास because there are sexual taboos, आपके बेफालतू के सेक्सुअल टैबूज रखे जाते हैं, उसकी वजह से ऐसे जो है वो आपके पास डिस्टर्बेंसेज आती हैं। Anyways here you have the absence of the sexual restrictions. Sexual restrictions जो हैं वो उनको बिल्कुल एबसेंट कर दिया गया है।
जिसकी वजह से आपका जो है वो अनरिस्ट्रिक्टेड सेक्सुअल डेवलपमेंट होता है, जिसकी वजह से आपके पास जो है वो पोटेंसी डिस्टर्बेंसेस जो है वो नहीं है। ठीक है, there is no resistance and obedience, resistance कोई नहीं है, ओबीडियंस जो है वो अगेन आपके पास जो है वो प्रॉपर नहीं है। तो आपके पास कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई ओबीडियंस नहीं है, जिसकी वजह से जो सुपर ईगो का डेवलपमेंट है और जो एक सेंस ऑफ, पहले हम सुपर ईगो की बात करते हैं, सुपर ईगो का डेवलपमेंट जो है वो बहुत कम होता है। अब देखिए सुपर ईगो कैसे डेवलप होता है। दो तरह से जो है वो आपके पास सुपर ईगो डेवलप होता है। पहला है आपके पास जो है पेरेंट्स के साथ आपका कैसा संबंध है। तो अगर आपका पेरेंट्स के साथ अच्छा संबंध है तो आपके पास जो भगवान का कंसेप्ट है, जो सुपर नेचुरल का कंसेप्ट है, वो आपके अंदर प्रॉपरली इनग्रेन्ड रहेगा। ठीक है, तो आप जो है वो जनरली भगवान के भगवान को मानने वाले लोग होंगे, क्योंकि पेरेंट्स ही हैं जो जिन्होंने आपको जो है वो भगवान से इंट्रोड्यूस करवाया है। ठीक है, तो अगर आपका पेरेंट्स के साथ रिलेशनशिप अच्छा है तो भगवान के साथ रिलेशनशिप भी अच्छा होगा। तो भगवान की जो क्वालिटीज़ हैं, जो आपके पास आइडल क्वालिटीज़ हैं, उनको आप धारण करने की कोशिश करोगे। तो ये चीज़ है, ये आपके पास जो है वो सुपर ईगो है। ठीक है, और अगर आप जो है वो उस उन क्वालिटीज़ के ऊपर जो है वो खरे नहीं उतरते, then there is sense of shame, आपको अपने आप के ऊपर लज्जा आती है कि यार ये मैंने क्या कर दिया। ठीक है, तो एक सेंस ऑफ शेम का डेवलपमेंट जो है वो होता है। और सेंस ऑफ शेम का जो डेवलपमेंट है, जो सेंस ऑफ शेम जो है वो आपको इंटरनली डिसिप्लिन करती है। ठीक है, तो लेकिन यहाँ पे क्या है कि कोई प्रॉपर रिस्ट्रिक्शंस नहीं है आपके पास, जो है वो मैटरनल नेग्लेक्ट है आपके पास, जो हस्बैंड्स के बीच में, ब्रदर्स के बीच में कंपटीशन है, ब्रदर्स और आपके पास जो है वो फादर्स के बीच में जो है वो कंपटीशन रहता है। जब ऐसे केसेस आते हैं तो आपके पास जो है वो प्रॉपर सुपर ईगो का डेवलपमेंट जो है वो नहीं हो पाता, जिसकी वजह से आपके पास जो है वो चाइल्ड गैंग्स बननी स्टार्ट हो जाती हैं। जो डीटी के रिलेशनशिप्स हैं, जो सुपर नेचुरल के साथ रिलेशनशिप्स हैं, वो ज़्यादा जो है वो आपके पास स्पिरिचुअल जो है वो नहीं रहते। ठीक है, सो थस एक कंक्लूजन यहाँ पे ड्रॉ किया जा सकता है कि जो आपके पास प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस हैं वो आपके पास बेसिक पर्सनैलिटी को बनाते हैं, और जो आपके पास बेसिक पर्सनैलिटी है वो जो है वो क्या बनाती है, वो सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस को बनाती है। ठीक है, sorry, getting the point. Now the question, फिर जो है वो हम क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। The question is explain the concept of basic personality.
as introduced by Abram Kardiner. Sorry, I have some allergy issues, तो उसकी वजह से जो है थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, ठीक है। So introduction, in the introduction you should write that what is the basic personality, कि आपके पास बेसिक पर्सनैलिटी जो है वो आपके पास कैसे उन्होंने जो है वो बेसिक पर्सनैलिटी का जो कंसेप्ट है वो कैसे दिया है। तो बेसिक पर्सनैलिटी का जो कंसेप्ट है वो Abram Kardiner ने जो है वो मार्केशंस मार्किजन्स के अंदर जो है वो उन्होंने फील्ड वर्क किया, ठीक है, और उसके ऊपर जो है वो उन्होंने बेसिक पर्सनैलिटी का कंसेप्ट जो है वो बनाया है। और जो उनका काम जो उन्होंने लिखा है that is the individual and his society, ठीक है, the a the date it is important, ठीक है, 1939। तो individual and his personality Marquisans के ऊपर उन्होंने काम किया और 1939 के अंदर काम लिखा है उन्होंने इंडिविजुअल एंड हिज पर्सनैलिटी, ठीक है। इस तरह से आप इंट्रोडक्शन करोगे। फिर आगे बात आती है बॉडी के पार्ट की। इन बॉडी पार्ट आपके पास जो बेसिक पर्सनैलिटी है उसका क्रक्स लिखोगे, इन सारी क्रक्स लिखोगे कि वो कहते हैं that it is the basic constellation, ये it is the constellation of traits, ठीक है, कॉन्स्टिलेशन ऑफ ट्रेट्स जो कि आपके पास कैसे बनते हैं with the help of the primary institutions, ठीक है, जो कि प्राइमरी इंस्टीट्यूशन की हेल्प से बनते हैं। फिर आगे दूसरा पॉइंट या फिर दूसरा पैराग्राफ, इसके अंदर आप लिखोगे कि जो आपके पास प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस हैं वो आपके पास जो है वो बेसिक पर्सनैलिटी बनाते हैं, और आपके पास बेसिक पर्सनैलिटी जो है वो आपके पास जो है वो सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस बनाती है। यानी कि ये भी कल्चर का पार्ट है, फिर पर्सनैलिटी है, फिर जो आपके पास है कल्चर आ जाती है। प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस कौन है? जो कि आपके पास बच्चे के साथ जो है वो डायरेक्ट रिलेशनशिप के अंदर रहते हैं, फैमिली, किनशिप, ये सारे जो है वो आपके पास economic organisation, social organisation, political, ये सारे जो है वो प्राइमरी है। फिर ये आपके पास बेसिक पर्सनैलिटी बनती है। फिर आपके पास जो है secondary institutions. In the secondary institution you have myth, you have religion, you have बाकी जो सारी की सारी चीज़ें हैं, मैजिक वगैरह, वो सारा जो है वो यहाँ पे आ जाता है। सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन का काम क्या है? To relieve the stress, stress को रिलीव करना। प्राइमरी इंस्टीट्यूशन का काम क्या है? बच्चे को डिसिप्लिन करना, ठीक है। तो इस डिसिप्लिनिंग के ऊपर जो है वो आपके पास जो बेसिक पर्सनैलिटी है उसका एक स्ट्रक्चर बनता है। स्ट्रक्चर कैसे बनता है? तीन पार्ट होते हैं स्ट्रक्चर के। पहला पार्ट है आइडल कॉन्स्टिलेशन, आइडल कॉन्स्टिलेशन के अंदर आपके पास जो है जो आइडल ट्रेट्स आपके पास होने चाहिए, जो आपके पास सिक्योरिटी सेंस है, जो सिक्योरिटी फीलिंग है, वो जो है वो आपके पास आ जाता है, सेंस ऑफ सिक्योरिटी आ जाता है। दूसरा है id, ego and super ego, ठीक है, ये जो है वो यहाँ पे आ जाता है दूसरे के अंदर। फिर तीसरे के अंदर जो है वो आपके पास सेंस ऑफ और आपके पास जो सुपर नेचुरल है वो जो है वो इनके अंदर आ जाते हैं इस तरह से। ये जो है वो इसका स्ट्रक्चर बन जाता है। गेटिंग द पॉइंट, ठीक है जी। देन आपके पास जो है सो ये जो है आपके पास बेसिक पर्सनैलिटी का एक जो है वो एक जो है वो स्ट्रक्चर बन गया। फिर उसका जो है वो आप एग्जांपल लिख सकते हो, जस्ट एक छोटा सा जो है वो आप बनाइए जिसके अंदर कुछ आपके पास जो है वो मार्क्यूजन सोसाइटी के अंदर जो बेसिक पर्सनैलिटी कैसे बन रही है, आपके पास प्राइमरी इंस्टीट्यूशन, बीच में बेसिक पर्सनैलिटी क्या है, दो तीन आप जो है वो इसकी रोज़ जो है वो लिख दीजिए, दो तीन rows they are more than sufficient. Then try to do the criticism, ठीक है, इनका जो है क्रिटिसिज्म कीजिए। क्रिटिसिज्म आगे चल के सबका जो है वो इकट्ठा देखते हैं कि क्रिटिसिज्म इनका है क्या, ठीक है। इनका क्रिटिसिज्म ये है कि इन्होंने जो है वो साइकोलॉजिकल डेटा को ज़्यादा प्रेसिडेंस दिया है, ठीक है। तो बेसिकली इनका जो काम है Abram Kardiner का, वो ज़्यादा साइकोलॉजिकल काम है। तो ये जो आपके पास साइकोलॉजिकल डेटा है उसको वो जो है ज़्यादा प्रेसिडेंस देते हैं। और जो कल्चरल एक्टिविटीज़ हैं, जो आपके पास कल्चरल एक्टिविटीज़ की जाती हैं, जो जैसे चाइल्ड रेयरिंग प्रैक्टिसेस एक्सेट्रा, उनको जो है वो इन्होंने कम जो है वो जगह दी है अपने काम के अंदर। तो ये जो है वो इनका एक बेसिक क्रिटिसिज्म है। ये क्रिटिसिज्म बहुत लोगों ने किया है, लेकिन क्रिटिसिज्म क्योंकि यहाँ पे है एक्सप्लेन, तो एक्सप्लेनेशन ये है, तो क्रिटिसिज्म जो है क्योंकि वो बैक स्टेज ले रहा है। अगर मैं यहीं पे जो है वो क्रिटिकली एग्जाम्पलीफाई कुछ भी ऐसे लिख दूँ, क्रिटिकली एनालिसिस लिख दूँ, कुछ भी इस तरह का लिख दूँ, तो मुझे थोड़ा सा क्रिटिसिज्म जो है वो इसको ज़्यादा करना पड़ेगा, जैसे हमने जो है मार्गरेट मीड का देखा, ठीक है। तो इस तरह से जो है वो आपको लिखना है, then you have to conclude, getting the point. तो इस तरह से जो है वो आप सारा का सारा जो क्वेश्चन लिखोगे, और please write this question down and send it here. आप यहाँ पे जो है वो इस आंसर को जो है वो भेजिए, और या फिर आप जो है वो O2IASAcademy app जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे जो है वो आप इस आंसर को जो है वो सबमिट करवा सकते हैं, या फिर आप जो है वो व्हाट्सएप कीजिए, यहाँ पे जो है वो आप भेज दीजिए, ठीक है, 9872124143 इस ये नंबर के ऊपर जो है वो आप भेज सकते हैं, ठीक है। चलिए, thank you very much, hope you like the video, you enjoy the video, thank you very much.